ओम शांति। आज 11 जून 2023 के अव्यक्त महावाक्य हैं, जिनकी ओरिजिनल डेट है 9 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे। आज बाबा बात कर रहे हैं निश्चय बुद्धि बच्चों की निशानी, सदा विजयी और निश्चिंत स्थिति का अनुभव। बाबा जो सब बच्चों का रक्षक और शिक्षक है, अपने निश्चय बुद्धि बच्चों का फाउंडेशन देख रहे थे। ब्राह्मण बच्चों का जो फाउंडेशन है वो निश्चय है। बाबा देख रहे थे कि जिन बच्चों का ये फाउंडेशन आदिकाल से पक्का रहा है, वो निर्मल स्वभाव, आत्मिक भाव, शुभ भावना, शुभ कामना, सहज योगी जीवन वाले रहे हैं। जिन बच्चों का ये फाउंडेशन पक्का रहा है वो सदा निश्चित विजय का अनुभव करते हैं, निश्चिंत स्थिति का अनुभव करते हैं। चेक करो मेरा चारों ओर का फाउंडेशन पक्का है, बाप में, अपने आप में, ड्रामा में, दैवी परिवार में, चारों में ही निश्चय पक्का है। या कई बच्चे कहते हैं कि हमें बाबा में तो पक्का निश्चय है, लेकिन स्वयं की जब बारी आती है तो उसमें कभी-कभी कमज़ोर पड़ जाते हैं। कहते हैं मैं विश्व कल्याणकारी आत्मा हूँ, मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, और अपनी कमज़ोरियों को भी जीत नहीं पाते हैं। कभी-कभी परिवार में फाउंडेशन कमज़ोर हो जाता है। बाबा में पक्का निश्चय है, लेकिन परिवार में आपस में खिटपिट देखकर कहीं ना कहीं निश्चय का अभाव हो जाता है। कहते हैं कि बाबा अच्छा है, लेकिन ये परिवार अच्छा नहीं। बाबा ने कहा माला में दाना दाने के समीप होता है तब माला अच्छी लगती है। तो अगर आप परिवार के साथ मिलकर नहीं चलेंगे तो सतयुग में राजा कैसे बनेंगे? ऐसे कई बच्चों को ड्रामा पे पक्का निश्चय नहीं है, नॉलेजफुल होकर नहीं चलते हैं। ब्राह्मण परिवार में सिर्फ ये नहीं जानना कि मैं ये हूँ ये हूँ, जानने का अर्थ है मानना और चलना। सिर्फ जानना नहीं कि मैं ये ये हूँ, लेकिन मान करके चलना है। इसमें बाबा ने का नंबरवार हो जाते हैं। अगर चारों ही निश्चय के फाउंडेशन पक्के हैं तो निश्चिंत स्थिति का अनुभव करेंगे, व्यर्थ से मुक्त रहेंगे। बाबा ने बहुत गुह्य बात समझाई कि जब आप बाबा के पक्के बच्चे बनते हैं तो आपको मर्यादाओं पे चलना है, कहीं पर भी मर्यादाओं में लूज नहीं होना है। बेफिक्र बादशाह तो बनना है तो व्यर्थ से बेफिक्र बन जाओ।
कई बच्चे व्यर्थ की बातों पे बहुत ध्यान देते हैं, मर्यादाओं के ऊपर इतना अटेंशन नहीं होता। फिर कहते हैं बाबा ने कहा है ना बेपरवाह बादशाह बनो। बाबा ने कहा व्यर्थ से बेपरवाह बनो, मर्यादाओं से बेपरवाह नहीं, नहीं तो अपनी ही कमजोरियां यमदूत के रूप में डराती रहती हैं। उसमें भी आपके अपने व्यर्थ संकल्प, अपनी कमजोरियां आपके सामने भूत बनकर आती हैं, यमदूत बन के आती हैं। यहाँ बाबा ने सावधान भी किया कि सिर्फ चेकर नहीं बनना, अपनी चेकिंग के साथ साथ चेंज भी करना। अगर चेक करेंगे, चेंज नहीं करेंगे तो बहुत काल से वैसे ही संस्कार पड़ जाएंगे। सुनेंगे बाबा के मधुर बोल। मुरली का सार है निश्चय बुद्धि की निशानियां, निश्चित विजयी, सदा निश्चिंत स्थिति का अनुभव। निश्चय बुद्धि की निशानियां, निश्चित विजयी, सदा निश्चिंत स्थिति का अनुभव। आज सर्व बच्चों के रक्षक और शिक्षक बाप दादा अपने सभी ब्राह्मण बच्चों के फाउंडेशन को देख रहे थे। ये तो सब जानते हो, वर्तमान श्रेष्ठ जीवन का फाउंडेशन निश्चय है। जितना निश्चय रूपी फाउंडेशन पक्का है, उतना आदि से अब तक सहजयोगी, निर्मल स्वभाव, शुभ भावना की वृत्ति, आत्मिक दृष्टि सदा नेचुरल रूप में अनुभव होती है। जितना ये फाउंडेशन पक्का है, उतना सहज योगी, निर्मल स्वभाव, शुभ भावना की वृत्ति और आत्मिक दृष्टि सदा नेचुरल रूप में अनुभव होती है। हर समय चलन और चेहरे से उनकी झलक अनुभव होती है, क्योंकि ब्राह्मण जीवन में सिर्फ जानना नहीं कि मैं ये हूँ, बाप ये है। जानने का अर्थ है जो जानते हैं वो मानना और चलना। अंडरलाइन करेंगे, जो हम जानते हैं उसे जानने के साथ साथ मानना और चलना। बाप दादा देख रहे थे जो भी बच्चे अपने को ब्राह्मण कहलाते हैं वो सब ये फलक से कहते हैं हम निश्चय बुद्धि हैं। तो बाप दादा सब निश्चय बुद्धि बच्चों से पूछते हैं, जब आप सब कहते हो हम निश्चय बुद्धि विजयी हैं, तो कभी विजय कभी हार क्यों होती है? कभी थोड़ी थोड़ी हलचल होती है तो क्या उस समय निश्चय खत्म हो जाता है? जब निश्चय बुद्धि सदा हो तो विजयी सदा हो कि बीच बीच में घुटका और झुटका होता है। निश्चय का फाउंडेशन चारों ओर से मजबूत है या चारों ओर की बजाय कभी एक ओर कभी दो ओर ढीले हो जाते हैं। कोई भी चीज़ को मजबूत किया जाता है तो चारों ओर से टाइट किया जाता है। अगर एक साइड भी थोड़ा सा हलचल वाला हो तो हिलेगा ना। तो चारों प्रकार का निश्चय अर्थात बाप में, अपने आप में, ड्रामा में, ब्राह्मण परिवार में निश्चय। चारों तरफ के निश्चय को जानना नहीं, लेकिन मान करके चलना। सिर्फ जानना नहीं, मान करके चलना। अगर जानते हैं लेकिन चलते नहीं हैं तो विजय डगमग होती है। अगर सिर्फ जानते हैं, मानते नहीं तो विजय डगमग होती है। जिस समय विजय हलचल में आती है, चेक करना चारों तरफ से कौन सा तरफ हलचल में है। बाप दादा देखते हैं कई बच्चों को बाबा में पूरा निश्चय है, इसमें पास है, लेकिन अपने आप में जो निश्चय चाहिए उसमें अंतर पड़ जाता है। जानते भी हैं, कहते कि मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, लेकिन जो जानते हैं, मानते हैं, वो स्वरूप में, चलन में, कर्म में भी हो, इसमें अंतर पड़ जाता है। जानते हैं, कहते भी हैं मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, लेकिन जो जानते हैं, मानते हैं, वो स्वरूप में, चलन में, कर्म में भी हो, इसमें अंतर पड़ जाता है। एक तरफ सोचते हैं कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, विश्व कल्याणकारी हूँ, दूसरी तरफ छोटी सी परिस्थिति पर विजय नहीं प्राप्त कर सकते हैं। तो मास्टर सर्वशक्तिवान, लेकिन ये परिस्थिति बहुत बड़ी है, ये बात ही ऐसी है, तो क्या ये निश्चय है कि सिर्फ जानना है लेकिन मानकर चलना नहीं? कहते व सोचते हैं मैं विश्व कल्याणकारी हूँ, लेकिन विश्व को तो छोड़ो, स्व कल्याण में भी कमज़ोर होते हैं। अगर उस समय उन्हें कहो क्या स्वयं को परिवर्तन कर स्वयं कल्याणकारी नहीं बन सकते हो, तो जवाब देते हैं हैं तो विश्व कल्याणकारी, लेकिन स्व कल्याण बहुत मुश्किल है, ये बात बदलना मुश्किल है। तो विश्व कल्याणकारी कहेंगे या कमज़ोर? तो स्वयं में भी परिस्थिति प्रमाण, समय प्रमाण, संबंध संपर्क प्रमाण स्वरूप में आई, ऐसे निश्चय बुद्धि की विजय हुई पड़ी है। जैसे सबको पक्का निश्चय है, कौन सा निश्चय? मैं श्रेष्ठ आत्मा हूँ। इसके लिए कोई दुनिया के वैज्ञानिक भी आपको हिलाने की कोशिश करें कि आप आत्मा नहीं शरीर हो, क्या आप मानेंगे? और ही उनको मनाएंगे ना। तो जैसे ये पक्का निश्चय कि मैं शरीर नहीं मैं आत्मा हूँ, तो मैं कौन सी आत्मा हूँ ये भी पक्का है। ऐसे निश्चय बुद्धि की विजय भी इतनी निश्चित है। हार असंभव है, विजय निश्चित है। और ये भी निश्चित है कि बातें भी अंत तक आनी है। अच्छे से समझ लेंगे इस बात को, बातें अंत तक आनी है, लेकिन उसमें विजयी बनने के लिए एक ही समय पर चारों तरफ का निश्चय पक्का चाहिए। तीन में निश्चय है, एक में नहीं, तो विजय निश्चित नहीं, लेकिन मेहनत से विजय होगी। निश्चित विजय वाले को मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। कई बार कई बच्चे कहते हैं बाप दादा तो बहुत अच्छा है, वो तो पक्का है कि बाप है, हम बच्चे हैं, हमारा बाबा से ही संबंध है, लेकिन दैवी परिवार में खिटखिट होती है, उसमें निश्चय डगमग हो जाता है, इसलिए परिवार को छोड़ देते हैं, हल्का कर देते हैं। तो एक साइड ढीला हो गया ना, बिना परिवार के माला में कैसे आएंगे? माला कब बनती है? जब दाना दाने से मिलता है और एक, एक ही धागे में पिरोए हुए होते हैं। माला कब बनती है? जब दाना दाने के समीप होता है, एक ही धागे में पिरोए हुए होते हैं। अगर अलग-अलग धागे में अलग-अलग दाना हो तो उसको माला नहीं कहेंगे। तो परिवार है माला। अगर परिवार को छोड़कर तीन निश्चय पक्के हैं तो भी विजय निश्चित नहीं। चलो परिवार की खिटखिट से किनारा कर लो, बाप का सहारा हो, परिवार का किनारा हो तो क्या चलेगा? काम तो बाप से है या भाइयों से है? बाप से काम है, वर्षा बाप से मिलना है, भाई बहनों से क्या मिलेगा? लेकिन ब्राह्मण जीवन में यही न्यारापन है कि धर्म और राज्य दोनों की स्थापना होती है, सिर्फ धर्म की नहीं। और धर्म पिताएं सिर्फ धर्म की स्थापना करते हैं। बाप की विशेषता है धर्म और राज्य दोनों की स्थापना करना। तो राज्य में एक राजा क्या करेगा? बहुत अच्छा तख्त भी हो, ताज भी हो, क्या करेगा? राजधानी भी चाहिए ना। तो राजधानी अर्थात ब्राह्मण परिवार सो राज परिवार। इसलिए ब्राह्मण परिवार में हर परिस्थिति में निश्चय बुद्धि, तब राजभाग में भी सदा राज्य अधिकारी होंगे। तो ऐसे नहीं समझना कि कोई बात नहीं, परिवार से नहीं बनती, बाप से तो बनती है। ड्रामा अगर भूल जाता है तो बाप तो याद रहता ही है, लेकिन कोई भी कमजोरी एक ही समय पर होती है। स्वस्थिति अर्थात स्वयं पर निश्चय भी अगर कमजोर होता है तो विजय निश्चित की बजाय हलचल में आ जाती है। तो बाप दादा निश्चय के फाउंडेशन को देख रहे थे। आज बाबा बच्चों का जो फाउंडेशन है निश्चय, उसे चेक कर रहे थे। क्या देखा? सदा चार ही प्रकार का निश्चय एक समय पर साथ नहीं रहता, कभी रहता है कभी हिलता है, इसलिए सदा विजय का अनुभव नहीं कर पाते। फिर सोचते हैं, होना तो चाहिए था, पता नहीं क्यों नहीं हुआ, किया तो बहुत मेहनत, सोचा तो बहुत अच्छा, लेकिन सोचना और होना इसमें अंतर पड़ जाता है। इसका अर्थ है निश्चय के चारों तरफ मजबूत नहीं है। और हंसी की बात तो ये है कि ड्रामा भी कह रहे होते हैं, है तो ड्रामा, है तो ड्रामा, लेकिन अच्छी तरह से हिल भी रहे होते हैं। कभी संकल्प में हिलते हैं, कभी बोल तक भी हिल जाते हैं, कभी कर्म तक भी आ जाते हैं। उस समय क्या लगता होगा?
दृश्य सामने लाओ, ड्रामा ड्रामा भी कह रहे हैं और हिलडुल भी रहे हैं, लेकिन निश्चय बुद्धि की निशानी है निश्चित विजयी। अगर विधि ठीक है तो सिद्धि प्राप्त ना हो, ये हो नहीं सकता। तो जब भी कोई भी कार्य में विजय प्राप्त नहीं होती है तो समझ लो निश्चय की कमी है। चारों ओर चेक करो, एक और नहीं। और बात निश्चय बुद्धि की निशानी, जैसे निश्चित विजय है वैसे निश्चिंत भी होंगे। कोई भी व्यर्थ चिंतन आ नहीं सकता, सिवाय शुभ चिंतन के व्यर्थ का नाम निशान नहीं होगा। ऐसे नहीं कि व्यर्थ आया और भगाया, निश्चय बुद्धि के आगे व्यर्थ आ नहीं सकता। क्यों, क्या, कैसे ये व्यर्थ होता है। निश्चय बुद्धि के आगे व्यर्थ आ नहीं सकता। क्यों, क्या, कैसे ये व्यर्थ होता है। जब ड्रामा के राज को जानते हैं, आदि मध्य अंत को जानने वाले हैं, तो जो ड्रामा के आदि मध्य अंत को जानने वाले हैं वो छोटी सी बात के आदि मध्य अंत को नहीं जान सकते क्या? ना जानने का कारण क्यों, क्या, कैसे, ऐसे ये व्यर्थ संकल्प चलते हैं। अगर ड्रामा में अटल निश्चय है, नॉलेजफुल भी है, पावरफुल भी है, तो व्यर्थ संकल्प हिलाने की हिम्मत नहीं रख सकते। परंतु जब हिलते हैं तो सोचते हैं पता नहीं क्या हो गया। बाप दादा हंसते हैं, ड्रामा के आदि मध्य अंत को जान लिया, चौरासी जन्मों को जान लिया और एक बात को नहीं जानते। बड़े होशियार हो, होशियारी दिखाते हो ना, समय प्रति समय होशियारी दिखाते हो। कल्प वृक्ष के सब पत्तों को जानते हो कि नहीं? सभी वृक्ष के फाउंडेशन में बैठे हो ना, या सात आठ ही बैठे हैं? तो जड़ में बैठे हुए हो, वृक्ष को जानते हो, पत्ते पत्ते को जानते हो, और ये पता नहीं कैसे। आप कल्प वृक्ष के पत्ते पत्ते को जानते हो और कहते हो ये पता नहीं कैसे। तो निश्चय की निशानियां, निश्चिंत स्थिति, इसका अनुभव करो। निश्चय बुद्धि की निशानी, निश्चिंत स्थिति, इसका अनुभव करो। होगा नहीं होगा, क्या होगा, कर तो रहे हैं, देख तो रहे हैं, इसको निश्चिंत नहीं कहेंगे। और फिर बाप के आगे फरियाद करते हैं, आप मददगार होना, आप रक्षक होना, आप ये होना, आप ये होना। फरियाद करना अर्थात अधिकार गंवाना। अधिकारी फरियाद नहीं करेंगे, ये कर लो ना, ये हो जाए ना, तो निश्चय बुद्धि अर्थात निश्चिंत। तो ये प्रैक्टिकल निशानियाँ अपने आप में चेक करो। ऐसे अलबेले नहीं रह जाना, हम तो हैं ही निश्चय बुद्धि, कौन सा निश्चय कमज़ोर है। चेक भी करो, चेंज भी करो, सिर्फ चेक नहीं करना। बाप दादा ने कहा था चेकर के साथ मेकर भी हो, सिर्फ चेकर नहीं। चेक करने का अर्थ है सेकंड में चेंज होना, लेकिन चेक करो और चेंज ना करो तो बहुत काल से स्वयं में दिल शिकस्त के संस्कार पक्के हो जाएंगे।
अगर केवल चेक कर रहे हैं, चेंज नहीं कर रहे हैं, तो दिल शिकस्त पने के संस्कार पक्के हो जाएंगे, स्वयं से हिम्मत हारने के, निराशा के संस्कार पक्के हो जाएंगे। और जो बहुत काल के संस्कार हैं वो अंत में अवश्य सामना करते रहेंगे। कोई सोचे अंत में तो मैं सिवाय बाप के और कुछ नहीं सोचूंगा, लेकिन हो नहीं सकता। बहुत काल का अभ्यास चाहिए, नहीं तो एक सेकंड सोचेंगे शिव बाबा शिव बाबा शिव बाबा, दूसरे सेकंड माया कहेगी नहीं तुम्हारे में शक्ति नहीं है, तुम कमज़ोर हो, तो युद्ध चलती रहेगी। यदि निश्चिंत नहीं होंगे तो ब्राह्मण जीवन के अंत काल का जो लक्ष्य वर्णन करते हो वो सहज कैसे होगा? अगर अंत तक ये व्यर्थ संकल्प होंगे वही भूतों के यमदूतों के रूप में आएंगे। यही व्यर्थ संकल्प अंत में भूतों के रूप में, यमदूतों के रूप में आएंगे। और कोई यमदूत नहीं आते हैं। ये व्यर्थ संकल्प, अपनी कमजोरियां, यही यमदूत के रूप में आते हैं। यही व्यर्थ संकल्प, कमजोरियां यमदूत के रूप में आते हैं। यमदूत क्या करते हैं? डराते हैं और दूसरों के लिए कहेंगे कि विमान में जाएंगे, अर्थात उड़ती कला से पार हो जाएंगे। कोई विमान आदि नहीं, लेकिन उड़ती कला का अनुभव है। इसलिए पहले से चेक करके फिर चेंज करो। कब तक करेंगे? बाप दादा को खुश तो कर देते हैं, करेंगे, प्रतिज्ञा भी लिख कर देते हैं, लेकिन वो कागज तक ही रहती है। चेक करो, कागज तक रहती है, जीवन तक। आज मधुबन निवासियों का टर्न है। मधुबन वालों से तो विशेष बाप दादा का स्नेह है, सबसे है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा विशेष मधुबन निवासियों से है, क्योंकि निमित्त है। फिर भी देखो आप आते हैं, खातरी तो ठीक करते हैं ना। मधुबन वाले खातरी करने में पास है ना, मेहमान निवाजी करनी महानता है ना। जिसको मेहमान निवाजी करना आता है वो महान हो ही जाता है। सिर्फ खाने पीने से नहीं, दिल के स्नेह की मेहमान निवाजी वो श्रेष्ठ है। दिल के स्नेह की मेहमान निवाजी सबसे श्रेष्ठ है। चाहे पिकनिक कितनी भी करा लो, दिल का स्नेह नहीं मिला तो कहेंगे कुछ नहीं मिला। तो मधुबन वाले दिल के स्नेह सहित मेहमान निवाजी करते हैं। करते हो ना कि कोई नीचे ऊपर करेंगे तो कहेंगे बाप दादा ने ऐसे ही कहा, ऐसे नहीं करना। स्नेह के सागर के बच्चे हो, कब तक स्नेह देंगे? नहीं, गागर के बच्चे नहीं, सागर के बच्चे हो। बेहद सबके पास स्नेह का स्टॉक है, माताओं के पास भी है, कुमारियों के पास भी है, पांडवों के पास भी है। सागर है या थोड़ा है? पूछ रहे हैं। आपके पास स्नेह का स्टॉक भरपूर है, सागर जितना है या थोड़ा है? कभी क्रोध तो नहीं करते होंगे ना? जब स्नेह का सागर है तो क्रोध कहाँ से आया? किसके संस्कारों को जानकर सेटिस्फाई करते हो ना?
चाहे वो रॉन्ग है, लेकिन आप तो नॉलेजफुल हो ना, आप तो जानते हो ना कि ये क्या है, लेकिन उस समय क्या कहते हो, इसने ऐसा किया ना, इसने हमने भी किया, रॉन्ग से रॉन्ग हो गया तो क्या कमाल की, उसने रॉन्ग किया, आपने उसका रिस्पॉन्ड भी रॉन्ग ही दिया। कई कहते हैं क्रोध एक बार करते हैं और कुछ नहीं होता, बार बार करता रहता है। कई कहते हैं क्रोध एक बार ही करते हैं तो कुछ नहीं, कुछ नहीं होता, लेकिन बार बार करते हैं। जानते हो कि जिसका स्वाभाविक क्रोध का है तो वो क्रोध ही करेगा ना, और क्या करेगा, उसका काम है क्रोध करना। आपका काम है, क्या काम है, स्नेह देना। स्नेह देना या क्रोध करना? वो दस बार करे, आप एक बार तो जवाब देंगे ना, नहीं देंगे तो वो बीस बार करेगा, फिर क्या करेंगे? तो इतनी सहन शक्ति है, या उसने दस बार किया, आपने आधा किया तो कोई हर्जा नहीं, उसने झूठ बोला, आपने क्रोध किया तो क्या ठीक हुआ? फिर बड़े बहादुरी से कहते हैं झूठ बोला ना इसलिए क्रोध आ गया, लेकिन झूठ बोलना ये तो अच्छा नहीं लगा, क्या क्रोध करना अच्छा लगा? तो स्नेह के सागर के बच्चे, मास्टर स्नेह के सागर, मास्टर स्नेह के सागर के नैन चैन वृत्ति में, दृष्टि में जरा भी कोई और भाव नहीं आ सकता। यदि थोड़ा थोड़ा जोश आ गया तो क्या उसको स्नेह का सागर कहेंगे कि लोटा कहेंगे? चाहे कुछ भी हो जाए, सारी दुनिया क्यों ना आप पे क्रोध करे, पर आप मास्टर स्नेह के सागर बनना, दुनिया की परवाह नहीं करेंगे। बेपरवाह बादशाह होना, जो परवाह थी वो पा लिया, अब इन व्यर्थ की बातों से बेपरवाह बादशाह। चेकिंग की परवाह करो, चेंज की परवाह करो, लेकिन व्यर्थ में बेपरवाह। अच्छे से लिख लेंगे किस किस चीज़ की परवाह करो, अपनी चेकिंग की परवाह करो, चेंज करने की परवाह करो, लेकिन व्यर्थ में बेपरवाह कर सकते हो कि बच्चा पोतरा धोतरा धोतरी कौन सा क्रोध करेगा, थोड़ा सा कोई क्रोध करेगा तो नीचे ऊपर हो जाएंगे, तो स्नेह की बजाय और भावना आ जाएगी क्या? दफ्तर में जाएंगे, बिजनेस में जाएंगे, नौकर ऐसा मिल जाएगा, वायुमंडल ऐसा मिल जाएगा, लेकिन व्यर्थ से बेपरवाह बादशाह, समर्थ में बेपरवाह नहीं होना। कई उल्टा भी उठा लेते हैं, जहाँ मर्यादा की बात होगी कहेंगे बाप दादा ने कहा व्यर्थ से बेपरवाह बेपरवाह बादशाह बन जाओ, लेकिन मर्यादाओं में बेपरवाह नहीं बनना। कई उल्टा उठाते हैं, जहाँ मर्यादा होगी वहाँ कहेंगे बाप दादा ने कहा ना बेपरवाह बादशाह बन जाओ, लेकिन मर्यादाओं में बेपरवाह नहीं। आपका टाइटल है मर्यादा पुरुषोत्तम। ये मर्यादाएं ही ब्राह्मण जीवन के कदम हैं। अगर कदम पर कदम नहीं रखा तो मंजिल कैसे मिलेगी? ब्रह्मा बाप के कदम पे कदम रखो तो ये मर्यादाएं ही कदम हैं। अगर इस कदम में थोड़ा भी नीचे ऊपर होते हो तो मंजिल से दूर हो जाते हो, फिर मेहनत करनी पड़ती है। और बाप दादा को बच्चों की मेहनत अच्छी नहीं लगती। कहते हैं सहज योगी करते हैं मेहनत तो अच्छा लगता है क्या? क्या अच्छा लगता है?
बाबा चाहते मेरे बच्चे सहज योगी बने, इन्हें ऐसे युद्ध ना करनी पड़े। बाबा ने ड्रिल कराई, चारों ओर के सर्वनिश्चय बुद्धि श्रेष्ठ आत्माएं, सदा निश्चित विजयी आत्माएं, निश्चिंत आत्माएं, श्रेष्ठ वृद्धि द्वारा वृद्धि करने के निमित्त विशेष आत्माएं, श्रेष्ठ विधि द्वारा वृद्धि करने के निमित्त बनने वाली विशेष आत्माएं, एक बल एक भरोसे में अचल अडोल रहने वाली आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। वरदान है दिल के स्नेह और संबंध के आधार पर समीपता का अनुभव करने वाले निरंतर योगी भव। दिल के स्नेह और संबंध के आधार पर समीपता का अनुभव करने वाले निरंतर योगी भव। ब्राह्मण आत्माओं में कोई दिल के स्नेह संबंध से याद करते हैं, कोई दिमाग नॉलेज के आधार पर संबंध को अनुभव करने का बार बार प्रयत्न करते हैं। जहाँ दिल का स्नेह और संबंध अति प्यारा समीप है, वहाँ याद भूलना मुश्किल है। जहाँ दिल का स्नेह और संबंध अति प्यारा है, समीप है, वहाँ याद भूलना मुश्किल है। जैसे शरीर के अंदर नस नस में ब्लड समाया है, ऐसे आत्मा में निष्पल हर पल याद समाई हुई है। इसको कहते हैं दिल के स्नेह संपन्न निरंतर याद। जैसे आत्मा में निष्पल याद समाई है, ऐसे दिल के स्नेह संपन्न याद मन में होनी चाहिए। नस नस में जैसे ब्लड है, ऐसे बाबा की याद रहे। स्लोगन है, निस्वार्थ निर्विकल्प स्थिति से सेवा करो तब सफलता मिलेगी। निस्वार्थ निर्विकल्प स्थिति से सेवा करो तब सफलता मिलेगी। आज हम याद करेंगे, मैं निश्चय बुद्धि विजयी आत्मा हूँ। आज मैंने अपने फाउंडेशन को मजबूत बनाना सीखा है। मुझे अपने आप में, बाबा में, ड्रामा में, परिवार में पक्का निश्चय है। महसूस करें, मैं निश्चिंत आत्मा हूँ। बाबा ने मुझे बेफिक्र बादशाह बनाया है। मैं निश्चय बुद्धि विजयी आत्मा बाबा के सानिध्य में शक्तियां प्राप्त कर रही हूँ।
मैं निश्चय बुद्धि विजयी रत्न हूँ। भ्रिकुटी तख्त पर विजय का तिलक चमकता देखें। वायदा करें, मैं अपनी चेकिंग करके फाउंडेशन को मजबूत बनाऊंगी। दृढ़ प्रतिज्ञा से सफलता को प्राप्त करूंगी। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
ओम शांति। अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती। इसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक करें।